और उधर Punjab में अगर मैं बात करूं, क्योंकि अमित लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, अमित मैं समझना चाहूंगी जिस तरह से आपने बताया कि ठीक है पिछले साल के मुकाबले में 50 परसेंट कट डाउन हमने पराली जलाने के मामलों में देखा है, लेकिन बावजूद उसके भी प्रदूषण है और यहां का पराली जलाना सीधे सीधे दिल्ली एनसीआर को अभी से इंपैक्ट करने लगा है, वो चीजें दिख रही हैं, वो असर दिख रहा है। तो ऐसे में क्या अब और यहां पर सख्ती आगे होती नजर आएगी सरकार की तरफ से?
देखिए पूजा, साफ तौर पर ये कह सकते हैं कि पराली की समस्या जो है वो ना, ना ही Punjab से और ना ही हरियाणा से खत्म होगी इतनी जल्दी, क्योंकि सरकारें कितनी भी कोशिश कर लें कि पराली को जलाना रोक दिया जाए, लेकिन ये संभव नहीं है जब तक किसान खुद इसको नहीं चाहेंगे। लेकिन सबसे बड़ी समस्या किसानों के साथ ये है कि जैसे ही धान की कटाई खत्म होती है, पराली खड़ा होता है और पराली को जो नॉर्मल प्रोसीजर है उसको सड़ाने में 20 से 25 दिन का लगता है और कोई भी किसान जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकता कि उसका खेत जो है वो 20 से 25 दिन फंसा रहे, क्योंकि उसको अगले फसल की रोपाई करनी है। सीजन जो है वो आलू का आने वाला है। तो कई सारे ऐसे जिलों में है, हम देख रहे हैं कि जहां पर आलू की बुआई जो है वो शुरू हो चुकी है। ऐसे में किसान ये चाहता है कि उसका खेत जो है वो 5 से 10 दिन के अंदर खाली हो जाए ताकि वो अगला फसल जो बुआई कर सके। यही वजह है कि वो पराली को जलाते हैं। सरकार ने, सरकारें जो हैं, चाहे हरियाणा की हो चाहे Punjab की हो, कोशिश जरूर करी है, सु, सुपर सीडर मशीन का इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन जो बड़े किसान हैं वो इसको अफोर्ड कर सकते हैं और जो छोटे किसान हैं वो उसको अफोर्ड नहीं कर सकते। सरकार ये कोशिश कर रही है कि किसानों तक ये मशीन जो है ये पहुंचाई जाए, लेकिन इतनी बड़ी संख्या में मशीनें उपलब्ध नहीं है कि पूरे Punjab या पूरे हरियाणा में इसको पहुंचाया जा सके। यही वजह है कि पराली जो जलाने का सिलसिला जो है वो कम जरूर हुआ है, क्योंकि प्रशासन ने सख्ती दिखाई है, सरकार ने सख्ती दिखाई है, will power दोनों राज्यों के सरकार जो है वो दिखा रही है, लेकिन पूरी तरह से खत्म करना इस वक्त संभव नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि जिस तरह से जागरूकता बढ़ रही है, किसानों को ये लग रहा है कि अगर वो पराली जलाते हैं तो उन्हें कोई फायदा नहीं होता, अगर इसको बेचा जाए तो उस, उनको फायदा हो सकता है। क्योंकि कई सारे हमने स्टोरीज देखी है, जो किसान है वो पराली से पाँच पाँच छह छह लाख रुपया महीने में कमा चुके हैं। ऐसी जो पॉजिटिव स्टोरीज जो है वो किसानों तक पहुंचे, किसान जो है वो खुद अवेयर हो और वो खुद कोशिश करे कि पराली को कम जलाया जाए, तभी इससे इसका समाधान मिल सकता है।
बिल्कुल।
दूसरी चीज, इसमें कहीं ना कहीं केंद्र और राज्य को साथ में बैठ के, तीनों चार राज्य हैं, चाहे उत्तर प्रदेश हो, हरियाणा हो, Punjab हो, क्योंकि हरियाणा और Punjab में सबसे ज्यादा ये समस्या देखी जाती है। अगर केंद्र सरकार इसमें इंटरवीन करे, बैठ के किसानों को कुछ मुआवजा दिया जा सके, खासकर जो पराली पड़ी रहते हैं खेतों में, उसको सरकार उसका प्रबंधन करे, उसको हटाने की कोशिश करे, तो जो नंबर्स हैं वो आने वाले दिनों में और कम हो सकते हैं। सरकारें कोशिश कर रही हैं, अब किसान भी जो है वो कोशिश जरूर करते हुए दिख रहे हैं। यही वजह है कि पिछले साल हमने अक्टूबर महीने में 4500 से अधिक मामले देखे थे, जो कि अब महज 1945 रह चुके हैं। तो अवेयरनेस, सरकार की सख्ती, प्रशासन की सख्ती, ये सारी चीजें दिख रही हैं, लेकिन अभी बहुत कुछ करना बाकी है।